हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं Saturn in the second house, यानी कि जब शनि देव कुंडली के दूसरे भाव में बैठते हैं तो किस तरह के हमें रिजल्ट्स मिलते हैं, क्या-क्या प्रभाव शनिदेव के हमारे ऊपर पड़ते हैं। तो सबसे पहले हमें second house को समझना होगा। second house यानी कि जो कुंडली का दूसरा भाव है वो क्या-क्या रिप्रेजेंट करता है। तो जो दूसरा भाव है कुंडली का, यह रिप्रेजेंट करता है सबसे पहले हमारी फैमिली को और हमारे धन को। ये हमारे रिसोर्सेज का भाव है, हमारे बैंक बैलेंस का भाव है, क्योंकि जब भी हम जो भी धन हम कमाते हैं उसमें से कितना धन हम अर्जित करते हैं, सेव करके रख पाते हैं, वो second house से देखा जाता है। उसके अलावा हमारी जो फैमिली है, फैमिली हिस्ट्री है और हमारी वाणी second house से आती है। हमारी खाने पीने की आदतें हैं वो भी second house से ही हमें पता चलती हैं और हमारी राइट I भी second house से ही रिप्रेजेंट होती है। तो ये सभी चीज़ें दूसरे भाव से देखी जाती हैं। तो जब शनिदेव second house में आते हैं तो सबसे ज़्यादा प्रभाव हमारी पूरी लाइफ पर पड़ते हैं, क्योंकि यहाँ से हमारी बहुत सी ज़रूरी चीज़ें, अहमियत वाली चीज़ें निकलकर सामने आती हैं। तो शनिदेव जो हैं स्लो प्लैनेट हैं, मैलेफिक प्लैनेट्स की गिनती में आते हैं, तो यहाँ पर इनके प्रभाव थोड़े से नेगेटिव होते हैं, लेकिन ये डिसिप्लिन के प्लैनेट हैं, लॉ एंड ऑर्डर के प्लैनेट हैं, रिस्ट्रिक्शन के प्लैनेट हैं। तो जिस भी व्यक्ति के चार्ट में second house में शनिदेव होते हैं, ऐसा व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होता है और वाणी जो है ऐसे व्यक्ति की थोड़ी सी हार्श हो सकती है, लेकिन कम बोलने वाला होगा ऐसा व्यक्ति, और जो बहुत ज़रूरी बातें हैं ऐसा व्यक्ति वही बोलता है, ज़्यादा बात करने की ऐसे व्यक्ति को आदत नहीं होती। और शनिदेव जब यहाँ बैठते हैं तो धन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। ऐसे व्यक्ति को धन अर्जित करने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं, लाइफ में धन की कमी महसूस होती है, क्योंकि शनि जो देते हैं बहुत थोड़ा देते हैं, इतना धन देते हैं कि व्यक्ति का गुजारा चलता रहे, लेकिन ऐसा व्यक्ति बहुत धनाढ्य हो जाएगा, छोटी ऐसी ऐसा कोई चांस नहीं बनता, क्योंकि चार्ट में और भी प्लैनेट्स होते हैं जो अच्छे होते हैं और उनका प्रभाव भी रहता है, लेकिन शनिदेव के यहाँ बैठने से व्यक्ति को धन अर्जित करने में दिक्कतें आती हैं। और अराउंड 35 के आसपास की एज के बाद ऐसा व्यक्ति खुलकर धन इकट्ठा कर सकता है, क्योंकि 35 की एज के बाद जो शनिदेव की रिस्ट्रिक्शंस हैं ख़त्म हो जाती हैं और 30 प्लस की एज से ही ऐसा व्यक्ति जो है अच्छी इनकम जनरेट करनी शुरू कर देगा। और 35 के आसपास की एज के बाद ऐसे व्यक्ति के ऊपर जो शनि के मैलेफिक प्रभाव यहाँ पर बैठने के पड़ रहे हैं वो कम हो जाते हैं। अब धन के अलावा यहाँ और जो शनिदेव की दृष्टियाँ हैं वो भी इफेक्ट करती हैं। शनिदेव के यहाँ बैठने से जो और प्रभाव हैं, जैसे वाणी के ऊपर प्रभाव हुआ, धन के ऊपर हुआ, फैमिली के ऊपर भी प्रभाव पड़ता है, क्योंकि यह जो दूसरा भाव है हमारी फैमिली को भी रिप्रेजेंट करता है। और second house में शनिदेव के बैठने से जो फैमिली है वो थोड़ी सी रिस्ट्रिक्टेड टाइप की होगी, जो फैमिली मेंबर्स हैं वो रिस्ट्रिक्शन लगाने वाले होंगे। और जिस व्यक्ति के चार्ट में शनि second house में होंगे उनको यह महसूस होगा कि वो बंधन में हैं और फैमिली मेंबर्स उनको ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। और उसके अलावा शनि की जो दृष्टि है, यहाँ से तीन दृष्टियाँ हैं शनिदेव की। एक तो तीसरी दृष्टि जो यहाँ से फोर्थ हाउस के ऊपर पड़ेगी, उसके बाद सातवीं दृष्टि जो यहाँ पर बैठे शनिदेव आठवें घर के ऊपर डालेंगे, और उसके बाद दसवीं दृष्टि जो यहाँ पर बैठे शनिदेव ग्यारहवें घर के ऊपर चार्ट के डालते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं शनिदेव की तीसरी दृष्टि की। यहाँ पर बैठे शनिदेव की जो तीसरी दृष्टि है फोर्थ हाउस के ऊपर पड़ेगी। फोर्थ हाउस हमारी प्रॉपर्टी का है, हमारे व्हीकल का है और इवन हमारी बेसिक एजुकेशन, जो हमारी स्कूलिंग है टेंथ या टेंथ टेन प्लस टू तक की जो एजुकेशन है वो फोर्थ हाउस से आती है। तो इन सभी चीज़ों में कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स आएंगी, दिक्कतें रहती हैं व्यक्ति को, क्योंकि जब भी तीसरी दृष्टि शनिदेव की फोर्थ हाउस के ऊपर पड़ेगी तो ऐसे व्यक्ति को घर से दूर प्रवास करना पड़ सकता है, क्योंकि दूसरा घर भी फैमिली का है, वहाँ पर भी थोड़ी सी फैमिली से डिटैचमेंट होगी। और जो चौथा घर है वो हमारा होम टाउन है, इस वजह से वहाँ से भी थोड़ी डिटैचमेंट हो सकती है। और अगर और भी कुछ मैलेफिक प्रभाव इन घरों के ऊपर आ रहे हैं तो ऐसे व्यक्ति को अपने होम टाउन से दूर जाना पड़ सकता है पैसा कमाने के लिए, स्टडीज़ के लिए, और चांसेस रहते हैं ऐसा व्यक्ति अपने घर से दूर कहीं जाकर सेटल भी हो जाए। और प्रॉपर्टी खरीदने के लिए भी ऐसे व्यक्ति को मशक्क़तें करनी पड़ती हैं, क्योंकि जो शनि है रिस्ट्रिक्ट करते हैं। तो ऐसे व्यक्ति की जो प्रॉपर्टी है वो 35, 36 के आसपास की एज के बाद ही बनती है। और स्कूलिंग में भी, एजुकेशन में भी यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं। एक चीज़ यहाँ बताना चाहूँगा, प्रभाव थोड़े से वेरी कर सकते हैं, शनिदेव के बैठने के ऊपर डिपेंड करता है कौन सी राशि में बैठे हैं, कितने डिग्निफाइड हैं। अगर ओन हाउस में हैं तो कुछ प्रभाव बेटर हो जाएंगे और एग्जॉल्टेशन में है तो भी कुछ अच्छे प्रभाव रहेंगे, इतनी ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी। लेकिन ओवरऑल तो दिक्कतें आएंगी ही, क्योंकि शनिदेव जो है डिसिप्लिन और रिस्ट्रिक्शन के प्लैनेट हैं, तो इन सब चीज़ों के प्रति जो मैंने अभी तक आपको बताई हैं ऐसे प्रभाव तो व्यक्ति को मिलेंगे ही। अब बात करते हैं शनिदेव की सातवीं दृष्टि जो अष्टम हाउस के ऊपर पड़ती है। अष्टम हाउस जो है वो हमारे इन लॉस का रहता है, और उसके बाद जो आपका पार्टनर है उसकी उसका बैंक बैलेंस है और अदर पीपल्स मनी। अगर हम यहाँ पर शनिदेव की दृष्टि की बात करें, शनिदेव जैसे हमारे धन को यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, उसी तरह से मैरिज के बाद जो हमारा स्पाउस होगा उसके धन को भी रिस्ट्रिक्शन देंगे। यानी अगर शनिदेव second house में है तो इस बात की संभावना रहेगी कि दोनों की कपल की जो प्रोग्रेस है, धन अर्जित करने की, धन को जमा करने की जो कैपेसिटी है, वो 36 की एज के बाद ही खुलेगी। और इन लॉज का घर है आठवां, वहाँ पर दृष्टि होने से भी कुछ दिक्कतें आती हैं। इन लॉज के साथ जो रिलेशनशिप है बहुत रिस्ट्रिक्टेड सा रहेगा, ज़्यादा खुला रिलेशनशिप यहाँ पर हम नहीं कह सकते, इसलिए शनि यहाँ पर बैठे इस तरह का प्रभाव देते हैं और इन लॉज के साथ भी थोड़े से जो रिलेशनशिप हैं वो ख़राब रह सकते हैं। तो आगे बात करते हैं शनि देव की दसवीं दृष्टि की, जो यहाँ पर बैठे शनिदेव डालेंगे इलेवेंथ हाउस के ऊपर। जो इलेवेंथ हाउस है हमारे एल्डर सिबलिंग्स का है, हमारे सोशल सर्कल का है, और उसके अलावा जो हमारी इनकम है, हमारे गेन्स हैं, इन सब चीज़ों का है। अब शनिदेव बैठे हैं धन के भाव में और दृष्टि डाल रहे हैं इनकम के भाव में, तो यहाँ पर एक तरह से डबल इफेक्ट आ जाता है। दोनों तरफ से शनिदेव प्रभावित करते हैं, हमारी इनकम को भी कम करते हैं, रिस्ट्रिक्ट करते हैं, हमारे धन को सेव करने की जो कैपेसिटी है उसको भी रिस्ट्रिक्ट करते हैं। अब होता क्या है, जिनके second house में शनिदेव होते हैं इन्हें धन की कमी हम नहीं कहेंगे कि कमी रहेगी, लेकिन हाँ इतना धन इनके पास आता रहता है कि इनका गुजारा चलता रहे, लेकिन बहुत ज़्यादा धनाढ्य नहीं हो पाते ऐसे व्यक्ति छोटी एज में। एक मिडिल एज तक ऐसे व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। मिडिल एज के बाद ऐसा व्यक्ति खुलकर जी सकता है, जो शनिदेव अपनी रिस्ट्रिक्शंस हटा देते हैं और ऐसा व्यक्ति अच्छा खासा धन कमा सकता है और जमा कर सकता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति ने शुरू से किल्लतें देखी होती हैं, दिक्कतें देखी होती हैं, तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा सा कंजूस भी हो सकता है। धन को खर्च करने के मामले में भी ऐसे व्यक्ति का हाथ थोड़ा सा टाइट हो सकता है। अब जो इलेवेंथ हाउस है वो हमारे सोशल सर्कल का भी है, तो शनिदेव की दृष्टि यहाँ पड़ने से ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता, बहुत लिमिटेड से फ्रेंड्स होते हैं। एल्डर्स जो हैं, भाई बहन हैं, उनके साथ रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं हो सकता, क्योंकि एक जो रिलेशनशिप रहेगा अपने से बड़े भाई बहनों के साथ वो प्रैक्टिकल टाइप का होगा। और इसके अलावा शनिदेव यहाँ पर जब ग्यारहवें घर के ऊपर दृष्टि डालते हैं, हमारे गेन्स को भी थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ प्रभाव थे शनिदेव के second house में बैठने के ऊपर जो हमारी लाइफ के ऊपर पड़ते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।